पानी भी ऐसे गंदा आ रहा है ये मैनहोल की पानी आ रही है।
ठीक है तो मैम जितना है खुले ही नहीं चाहिए क्योंकि हर घर बिगड़ रहा है ठेके से।
नमस्कार, मैं हूं प्रीति और आप देख रहे हैं न्यूज़ 15। जैसा कि आप सब जानते हैं कि MCD के चुनाव आने वाले हैं और जनता किन चीज़ों की सेवाओं से वंचित है और किन चीज़ों की सेवाएं जनता के दरवाजे तक पहुंची है। आज मैं Paharganj के आराम बाग पर खड़ी हूं और वहां पर खुद जनता की जुबानी जानूंगी कि लोगों को क्या सेवाएं मिली हैं और अभी क्या-क्या सेवाएं उनके पास पहुंची भी नहीं। तो आपका नाम?
राजवती।
तो आप अपने एरिया में क्या-क्या आपको सुविधाएं मिली हैं अभी तक?
हमें खाली रोड बनी है उनके आने से केजरीवाल की और कोई सेवा नहीं है। पानी भी ऐसे गंदा आ रहा है ये मैनहोल की पानी आ रही है मिल के।
अच्छा, तो वो पानी पीने के अच्छा, तो कैसा एक बार आप पानी दिखा सकते हैं मुझे?
लायक नहीं है। हाँ। हाँ दिखा सकते हैं।
दिखा दीजिए एक बार पानी। जैसा कि ये बता रही हैं कि यहाँ का जो पानी है वो इस तरह से है कि वो पीने लायक नहीं है। तो आगे वो बता भी, दिखा भी रही हैं कि पानी की हालत कैसी है। लोग कह रहे हैं कि वो पानी ऐसा है कि सीवर में जैसे पानी आता है वैसे वो इस्तेमाल करने लायक बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए देखते हैं पानी किस तरह का आ रहा है यहाँ पर। देखिए जैसे कि ये पानी का नल से अभी पानी चल रहा है और पानी के अंदर देखेंगे सच में पानी बहुत गंदा है, देख सकते हैं आप।
कितना गंदा है।
ये पानी अभी चलाया है शायद इन्होंने, तो पानी की हालत आप देख सकते हैं।
हाँ।
ऐसे लग रहा है कि तीन चार दिन पुराना पानी और इसमें बहुत गंदगी हो। एक पानी ही है जो जीवन का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट माना जाता है और उससे इस पानी से कितनी सारी बीमारियां हो सकती है जिस तरह का ये पानी इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आइए जानते हैं इस तरह की और भी क्या समस्याएं हैं जो ये गली पड़ोस वाले लोग झेल रहे हैं। पानी मतलब आप उसको मोल में लेकर आते हैं पैसे से या?
नहीं मोल के लेके आते पीने का पानी मोल लाते हैं। अब इतनी कमाई है नहीं हम लोगों की जो पीने का पानी लेके आमे या कच्चा पानी लेके आमे हर चीज़ से परेशान है हम और राजेंद्र कुछ नहीं कर रहा हम लोगों के लिए। हाँ।
तो जैसे कि वायदे तो बहुत किए होंगे उन्होंने, तो उस हिसाब से काम कुछ भी नहीं।
बहुत करे। कुछ नहीं करा सिर्फ़ एक लाइट लगा दी रोड डल गया बस और कुछ नहीं है।
केजरीवाल की जो आबकारी नीति है, जो हर वार्ड में शराब के ठेके खोले जा रहे हैं, उसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
ठीक है तो मैम जितना है खुले ही नहीं चाहिए क्योंकि हर घर बिगड़ रहा है ठेके से। किसी के भी बच्चा मर रहा है किसी के घर में परेशानी हो रही है खाने के लिए नहीं है और दारू ले लेके पी रहे हैं आदमी लोग। तो ठेका तो बंद हो जाए तो ही अच्छा है मेरे लिए तो।
आपकी गली पड़ोस में कितना काम हुआ है?
हमारी गली में ये रोड ही बना और कुछ नहीं और गटर बंद पड़े।
तो
बिल्कुल गटर बंद है बुलाओ तो पैसे का काम होता है।
अच्छा, तो मतलब पैसे से काम होता है कोई?
तो और क्या, सारे गटर अब भी बंद पड़े हैं, देखो ना, ये बंद पानी आ रहा है।
अच्छा, तो इससे तो खूब गंदगी और बीमारियां भी होती होंगी।
तो और क्या, खूब बह बहते हैं, देखो नाली सारी गंदी पड़ी है।
बारिश में यहाँ कैसा हाल हो जाता है?
बहुत बुरा।
अच्छा,
अपने घर में ही बैठो और कहाँ जाओगे तुम।
पीने के पानी का यहाँ पर
पानी पीने का देख लो, बाल्टी में गंदा पड़ा है।
कितने दिन में आता है पानी?
पानी आ ही जाता है थोड़ा मोड़ा तो रोज ही आ जाता है, लेकिन आता है गंदा ही बाल्टी में पड़ा है।
नल तो है ही नहीं हमारे घरों में, पानी तो है ही नहीं। और ये नहीं है कि सीवर पड़ जाते हैं, रोज़ गटर बंद हो जाते हैं हमारे अपने डाले हुए हैं, डेली बंद हो जाते हैं, उन्हें गाड़ी बुलाओ, अपने पैसों से गाड़ी बुलाते हैं, फिर हम उनको खुलवाते हैं।
तो इन सब समस्याओं के लिए कभी आप पार्षद के पास गए?
हाँ गए थे, कई बार गए हैं।
जाते कोई सुनता है क्या? एनडीसी में गए थे यहाँ पे
हाँ गए कई बार।
उन, उनकी तरफ से क्या जवाब मिला?
कुछ नहीं, हाँ भेज देंगे, आ जाएंगे, करवा देंगे, लेकिन खुलवाए कभी किसी ने नहीं।
क्या आ रहे?
ये राजेंद्र ढाबा, प्रिंसिपल मैडम ने बोला कि आप अपना ढाबा हटा लो, बच्चों की लड़कियों का स्कूल खुलेगा। उन्होंने ये शर्त रखी है कि अगर ढाबा हटेगा तो ये झुग्गियाँ हटेंगी। अब बताओ, उनका एक ढाबा है, यहाँ इतनी पब्लिक है, ये कहाँ जाएगी?
ढाबे को हटाने के लिए उन्होंने कहा ये झुग्गियाँ हटेंगे।
झुग्गियाँ हटेंगे, अब ये पब्लिक कहाँ जाएगी? उनका तो ढाबा कहीं से उठ के कहीं और चला जाएगा, कहाँ जाएगा? अगर ये ढाबा, ये झुग्गियाँ हटवाएंगी तो एक एक मकान दे दे सबको, और हमारी जहाँ झुग्गियाँ हैं वहीं की वहीं पक्की हो जाए। हमारी समस्या ये है।
राशन कार्ड के लिए कभी आप अप्लाई करने गए?
हाँ गए हैं, दो साल हो गए भी आया नहीं। बार बार नहीं कह देते आएगा आएगा, अभी आया ही नहीं, ना राशन कार्ड मिला ना कुछ मिल रहा। हम खुद परेशान है तो कहाँ से क्या करें।
तो आपने कभी पूछा कि दो साल हो गए अप्लाई किया हुआ, अभी तक क्यों नहीं मिल रहा?
तो अब बूझा ये कह देते हैं रुका पर आ गया, कहीं का पर आया, ऐसा कह देते हैं, आ ही नहीं रहे।
समस्या है, सड़क में गड्ढे ज़्यादा होते हैं, कई बार रिक्शे गिरने से बचे यहाँ पर, चोट लगने से बची है। तो हम चाहते हैं कि हमारा रोड साफ़ सुथरा हो, किसी को नुकसान ना पहुँचे। हम एन से ये चाहते हैं कि साफ़ सफाई रोड अच्छे रहें, कोई गड्ढे ना हो, किसी को तकलीफ़ ना हो। हर बार
तो आके समस्याओं का आपको समाधान मिलता है?
हाँ मिलता, पानी लगा बीच में, रोड ठीक बना है, सड़क सही हुई है।
पर पानी के लिए तो पीछे बता रहे पानी बहुत ख़राब आता है।
हाँ पानी बीच में ख़राब के भी गंदा पानी आ जाता है, वो तो सभी के साथ होता है बीच बीच में।
जैसा कि आपने देखा, हम Paharganj के रामबाग के झुग्गी झोपड़ी वाले इलाके में गए थे, जहां पर पब्लिक पानी से लेकर सीवर की समस्या से परेशान है। इसके साथ साथ छोटी छोटी बहुत सारी समस्या हैं जिनकी अभी तक सुनवाई नहीं हुई है। जगह जगह गड्ढे बने हुए हैं और गड्ढों की वजह से काफ़ी बार एक्सीडेंट भी हो चुका है और पानी की समस्या इतनी ख़राब है कि वो पानी पीने लायक ही नहीं है। लोग पार्षद के पास बहुत बार जा चुके हैं, राशन कार्ड जैसी और भी बहुत सारी समस्या है जिनकी अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई है। तो आने वाले चुनाव में पार्षद MCD के चुनाव में उनको क्या दिलासा देते हैं और क्या उनकी चीज़ों की और क्या उनकी मांगे पूरी होंगे, देखेंगे आगे की खास रिपोर्ट में।